हेलो एवरीवन, जय हिंद। आज है फोर्टीन ऑफ अक्टूबर और आज के इस वीडियो में हम फोर्टीन ऑफ अक्टूबर से बनने वाले करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। तो चलिए रिवीजन करते हैं कल के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का। हिंद महासागर रिम एसोसिएशन का अध्यक्ष रिसेंटली श्रीलंका को चुना गया है। वनडे वर्ल्ड कप के इतिहास में अभी हाल ही में सबसे बड़े रन चेस का रिकॉर्ड पाकिस्तान की टीम ने बनाया है। चर्चे में रहा प्रोजेक्ट कुइपर का संबंध अमेज़न से है। उन्नीसवें एशियाई गेम्स में जो क्लोजिंग सेरेमनी रही इसमें ध्वजवाहक रहे थे पीआर श्रीजेश भारत की तरफ से। भारत ने टोटल 107 मेडल इसमें जीते और पदक तालिका में चाइना टॉप पर रहा है। एशियाई गेम्स में सबसे ज्यादा गोल्ड मेडल भारत ने ये जीते हैं शूटिंग में। और अभी हाल ही में फिजी ने अपना तिरपनवा स्थापना या आजादी का जश्न मनाया है। भारत ने इसराइल से भारतीयों को निकालने के लिए जो ऑपरेशन चलाया है इसका नाम है ऑपरेशन अजय। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे ज्यादा छक्के लगाने का रिकॉर्ड रोहित शर्मा के नाम है। ओडिशा के प्रसिद्ध जो मिठाई है रसबली, इसे रिसेंटली जीआई टैग मिला है। तो ये सभी क्वेश्चंस हम लोगों ने कल पढ़ लिए थे। चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा पहला सवाल। हमास ने इसराइल पर हमले को क्या नाम दिया है? अभी कुछ दिन पहले ही जो करंट अफेयर मैंने आप लोगों को पढ़ाया था इसमें मैंने हमास जो कि एक आतंकी संगठन है, कहाँ का? पैलेस्टाइन यानी कि फिलिस्तीन का, उसके बारे में डिस्कशन किया था। तो इस हमास ने इसराइल पर जो हमला किया है इसे नाम दिया है अल अक्सा फ्लड। देखिए यहाँ पर एक मैप मैंने रखा है, एक इमेज आपको दिखाई दे रही है। इस इमेज के थ्रू आप ये गेस लगा सकते हैं कि पैलेस्टाइन का क्या अस्तित्व था और अब क्या अस्तित्व है। ये जो ग्रीन वाला क्षेत्र देख रहे हैं आप पूरा, इस पूरे हिस्से में पहले पैलेस्टाइन का कब्जा था। यदि ये भी समझ में नहीं आ रहा है तो सबसे पहले आप इसराइल की लोकेशन देख लीजिए। देखिए इंडिया के पर्सपेक्टिव में यदि हमें इसराइल जाना है तो यहाँ बाबे मंडल और गल्फ ऑफ आदेन की लोकेशन है। यहीं से क्रॉस होते हुए हम यहाँ पहुंच गए रेड सी यानी कि लाल सागर। लाल सागर जैसे क्रॉस हुए ये हमने क्रॉस किया है स्वेज कैनाल यानी कि स्वेज नहर, और स्वेज नहर से जस्ट इधर यदि देखें ये हम पहुंच गए मेडिटेरियन सी, और इसी के पास में ये जो छोटा सा देश है जो कि मेडिटेरियन सी से सीमा साझा कर रहा है ये है इसराइल। ये देखिए ये है मेडिटेरियन सी की लोकेशन और यही इसराइल है। तो इसराइल जिसकी capital Jerusalem, currency Israeli new shekel है। प्रधानमंत्री हालांकि यहाँ की बेंजामिन नेतन्याहू है। तो 1946 उस समय यदि देखा जाए तो ये ग्रीन वाला क्षेत्र ये फिलिस्तीन का क्षेत्र था। इतने हिस्से में फिलिस्तीन फैला हुआ था। आप ये कह सकते हैं कि यहाँ इसराइल का अस्तित्व भी नहीं था। फिर धीरे धीरे इसराइल ने कब्जा करना शुरू किया इस पैलेस्टाइन पर। मतलब ग्रीन वाला जो क्षेत्र आप देख रहे हैं यह पैलेस्टाइन का हो गया, और जो ब्लू वाला क्षेत्र अब आप देख रहे हैं ये है इसराइल के कब्जे में।
ग्रीन वाला क्षेत्र आप देखिए 1967 में इतना हुआ, 2005 में तो इतना, और अभी वर्तमान में देखें तो नक्शे से तो गायब ही हो गया पूरी तरह से पैलेस्टाइन। इसकी हिस्ट्री भी मैंने आप लोगों को पहले भी बता रखी है। तो अभी दोनों देशों के बीच में हिंसा का माहौल फिर से गर्मा गया है। हमास जो कि पैलेस्टाइन का एक आतंकी संगठन है, इसने अभी रिसेंटली इसराइल पर हमला किया। हालांकि जवाबी कार्रवाई ये इसराइल के द्वारा भी की जा रही है। तो हमास ने इस हमले को नाम दिया है अल अक्सा फ्लड। हमास के जो सैन्य कमांडर है मोहम्मद दीफ, इनका ये कहना है कि ये जो हमला है ये यरूशलेम में अल अक्सा मस्जिद को इसराइल की तरफ से अपवित्र करने का बदला है। कुछ याद आया? इसराइल जिसे अपनी राजधानी मानता है यरूशलेम, यहाँ स्थित है अल अक्सा मस्जिद। ये जो अल अक्सा मस्जिद है ना, ये मक्का मदीना के बाद मुस्लिमों का सबसे पवित्र स्थल माना जाता है। मक्का मदीना सऊदी अरब में है। इस मक्का मदीना के बाद दूसरा सबसे पवित्र स्थल मुसलमानों का ये यरूशलेम का अल अक्सा मस्जिद है। तो दोनों देश दावा करते हैं कि ये हमारा ही हमारा है, और यही हिंसा लॉकडाउन के टाइम में सुनने में आई थी। तो हमास का कहना है, इनके कमांडर का, कि हमारे इस अल अक्सा मस्जिद को अपवित्र किया गया है इसराइलों के द्वारा, इसलिए हम इसका बदला ले रहे हैं। तो इजरायली पुलिस ने अप्रैल 2023 में अल अक्सा मस्जिद में क्या फेंका था? ग्रेनेड फेंक दिया था। और हमास के जो प्रवक्ता हैं गाजी हामद, इन्होंने अल जजीरा से ये कहा था। अल जजीरा क्या है? तो आप कह सकते हैं मध्य पूर्व क्षेत्र का एक समाचार चैनल है जो कि अपनी बेबाक पत्रकारिता के लिए जाना जाता है। तो इससे ये कहा है कि ये कार्रवाई उन अरब देशों को हमारा जवाब है जो कि इसराइल के साथ अपने जो संबंध है ये बढ़ा रहे हैं। तो ये है इसकी पूरी हिस्ट्री। हमास आतंकी संगठन है, किसका? पैलेस्टाइन का। हमला किया है इसराइल पर और इस हमले का नाम अल अक्सा फ्लड है। चलिए अगला प्रश्न है, आठवां ब्रिक्स अंतरराष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो इसका आयोजन भारत में हो रहा है, कहाँ? दिल्ली में। अब ब्रिक्स समिट के बारे में आप लोगों को याद होगा, मैंने पढ़ा रखा है कि भाई ब्रिक्स समिट जो 2023 का है ये साउथ अफ्रीका ने होस्ट किया है। साउथ अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में इसका आयोजन किया गया। लेकिन ये है अंतरराष्ट्रीय स्पर्धा सम्मेलन, आठवां इसका एडिशन है। 11 से 13 अक्टूबर तक ये आयोजित किया गया है, जिसकी थीम थीम तो लिखी हुई एग्जाम का पार्ट नहीं बनेगी, हालांकि डिटेल में मैंने मेंशन कर दी है चीजें। ब्रिक्स है ना जो कि पांच देशों का संगठन है, जिसे पहले ब्रिक के नाम से जाना जाता था। ब्रिक यानी कि ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना। वर्ष 2010 में इसमें शामिल हुआ साउथ अफ्रीका। साउथ अफ्रीका सबसे अंत में शामिल हुआ कंट्री है और इसके बाद इसे ब्रिक्स कहा जाने लगा। जब ये ब्रिक्स नहीं था, केवल ब्रिक था, तब इसका पहला सम्मेलन रशिया में आयोजित किया गया था। इस साल जोहान्सबर्ग साउथ अफ्रीका में। अब जो नेक्स्ट होगा इसे होस्ट करेगा कजान, रशिया। दिल्ली ने इस साल हालांकि जी ट्वेंटी समिट भी होस्ट करी है। पहला जो हल्दी सम्मेलन है ये आयोजित किया जा रहा है मुंबई में। भोपाल से आपने क्या रिलेट किया है? देखिए महाराष्ट्र की कैपिटल मुंबई, मध्य प्रदेश की कैपिटल भोपाल। तो भोपाल में खेलो इंडिया यूथ गेम्स का पांचवा एडिशन रहा है, जिसमें कि महाराष्ट्र टॉप पर था। इसके अलावा पांचवा कॉफी सम्मेलन अभी जो शुरू हुआ, भारत में अपनी तरह का पहला सम्मेलन है आप कह सकते हैं। इसका आयोजन कर्नाटक की राजधानी बैंगलोर में ही हुआ है। आगे चलते हैं। फोर्ब्स ने विश्व के सर्वश्रेष्ठ नियोक्ताओं की लिस्ट जारी की है, यानी कि सर्वश्रेष्ठ एम्प्लॉयर्स की। इसमें शामिल होने वाला एकमात्र जो उप, उपक्रम यानी कि पब्लिक सेक्टर यूनिट बना है भारत का, ये बन गया है एनटीपीसी, यानी कि national thermal power corporation. NTPC limited ने वर्ल्ड रैंकिंग में टॉप 700 कंपनीज में से 261 प्लेस पर अपना स्थान बनाया है और इस सूची में शामिल होने वाला सार्वजनिक क्षेत्र का एकमात्र पब्लिक सर, सर्विस सर्विस सेक्टर, माफ कीजिएगा, पब्लिक सेक्टर यूनिट बना है पीएसयू। एनटीपीसी की स्थापना 1975 में हुई, दिल्ली में मुख्यालय है और गुरदीप सिंह इसके अध्यक्ष का पदभार संभाल रहे हैं। ठीक है, अभी आप लोगों को याद होगा कि करंट अफेयर में मैंने आपको बताया था कि अयोध्या जो कि सोलर सिटी के रूप में विकसित होने जा रहा है, ये उत्तर प्रदेश का पहला सोलर सिटी होगा। तो यहाँ सोलर सिटी के स्थापना में जो मदद करेगा ये एनटीपीसी ही करने वाला है। अडानी ग्रुप से आप क्या रिलेट कर सकते हैं? अडानी ग्रुप से आप रिलेट करेंगे सितवे पोर्ट। चलिए सितवे पोर्ट आप रिलेट ना करें, आप रिलेट कर सकते हैं यहाँ पर हाइफा पोर्ट, हाइफर पोर्ट भी आप इसे कह सकते हैं। ये मैं इसलिए रिलेट करने को बोल रही हूँ, क्वेश्चन नंबर वन से भी आप रिलेट करें। अभी जो हमने इजराइल डिस्कस किया है, इसी इजराइल में एक पोर्ट है जिसका नाम है हाइफा पोर्ट और इसका अधिग्रहण अभी इसी साल किसके द्वारा किया गया है? अडानी ग्रुप के द्वारा किया गया है। टाटा ग्रुप से यदि आप रिलेट करें तो नई संसद भवन का जो निर्माण हुआ ना दिल्ली में, जिसके जो डिजाइनर है विमल पटेल हैं, डिजाइनर तो विमल पटेल हैं, इसका निर्माण का जो ठेका है टाटा ग्रुप को ही मिला था। रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के द्वारा इसका जो पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क है ये तमिलनाडु की कैपिटल चेन्नई में स्थापित होने जा रहा है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन में स्टार लगा लीजिए। हाल ही में जारी ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2023 में भारत किस स्थान पर रहा है? अभी तक देखिए 2022 की मैं रैंकिंग बताती थी कि भारत 107 में है, अभी अपडेट नहीं हुई थी, अब आ चुकी है इस साल की रैंकिंग। भारत का स्थान इसमें और खराब हुआ है, 111 स्थान पर है भारत। अभी जो हंगर इंडेक्स रिलीज किया गया 125 देशों में आप समझ सकते हैं भारत 111 नंबर पर, मतलब कितना नीचे है। भारत का स्कोर 28.7 फीसदी है, जो कि इसे ऐसे देशों की कैटेगरी में लाता है जहां भूख और भुखमरी की स्थिति बेहद गंभीर है। अपने पड़ोसियों की यदि हम बात करें तो ये भारत से बेहतर कंडीशन में है। पाकिस्तान, जहां हम मजाक उड़ाते हैं कि भाई यहाँ आटा दाल चावल के रेट इतने आसमान छू रहे हैं और सुविधाएं नहीं है। बांग्लादेश अपना पड़ोसी, नीचे में श्रीलंका और कंधे पर बैठा नेपाल, इन सभी की स्थिति भारत से बेहतर है।
तो पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, यदि हम देखें तो 102 स्थान पर पाकिस्तान है, बांग्लादेश इक्यासी, नेपाल 69 और श्रीलंका आधे में है, आप कह सकते हैं भारत से। 111 में है भारत, तो श्रीलंका 100, माफ कीजिएगा 60 में है, लगभग लगभग आधे में। तो इन देशों की स्थिति भारत से बेहतर है। आप यदि रिलेट करें तो खुशहाली सूचकांक रिलेट कर सकते हैं, हैप्पीनेस इंडेक्स, इसमें भारत का स्थान कितना है, 126वां है और इसमें जो कंट्री टॉप पर है ये हो जाएगी फिनलैंड। इसके अलावा यहाँ से आप रिलेट कर सकते हैं पीस इंडेक्स यानी कि खुशहाली सूचकांक। खुशहाली सूचकांक में भी भारत का स्थान 126वां है, टॉप पर आइसलैंड है। जेंडर गैप रिपोर्ट जो भी हाल फिलहाल में जारी किया गया था 2023 वाला, इसमें भी टॉप पर आइसलैंड है, इसमें भारत को स्थान दिया गया है 127वां। प्रेस फ्रीडम इंडेक्स जो कि इस साल मई के महीने में इस साल का अपडेट हुआ है, प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में भारत है 161 प्लेस पर और इसमें टॉप पर हो जाएगा नॉर्वे। आगे चलते हैं, अक्टूबर महीने के अभी जो बीते दिन गए हैं इंपॉर्टेंट, वो तो मैंने आपको बताया है, ये दिन मिस हो गया था। विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस यानी कि मेंटल हेल्थ डे जो कि 10 अक्टूबर को मनाया गया है। थीम इसकी है mental health is a universal human right. पहली बार ये 10 अक्टूबर उन्नीस सौ बयानवे को world federation for mental health द्वारा मनाया गया था। तो ये जो world federation for mental health है ना, ये 150 से अधिक सदस्य देशों वाला एक वैश्विक मानसिक स्वास्थ्य संगठन है जिसकी स्थापना 1948 में की गई थी। इसके अलावा हमने पढ़ रखा है राष्ट्रीय डाक दिवस 10 अक्टूबर को ही पढ़ा है। अंतरराष्ट्रीय डाक दिवस इंटरनेशनल पोस्टल डे ये हमने पढ़ा है 9 अक्टूबर को। वायु सेना दिवस यानी कि इंडियन एयरफोर्स डे 8 अक्टूबर को, और विश्व कॉटन दिवस यानी कि कपास दिवस ये 7 अक्टूबर को हमने पढ़ा है। आगे चलते हैं, विश्व एथलेटिक्स ने इस साल वर्ष इस वर्ष के लिए एथलीट ऑफ द ईयर के रूप में किसे नॉमिनेट किया है? तो भाला फेंक से रिलेटेड जो खिलाड़ी है नीरज चोपड़ा, इन्हें 2023 के लिए पुरुष एथलीट ऑफ द ईयर पुरस्कार के लिए नॉमिनेट किया गया है। ठीक है, अभी जो एशियाई गेम्स हुए थे इसमें नीरज चोपड़ा ने जेवलिन थ्रो में गोल्ड भी जीता था। अच्छा, एशियन गेम्स में ही जो पी आर श्रीजेश हैं ये ध्वजवाहक थे, किसमें? समापन समारोह में यानी कि क्लोजिंग सेरेमनी में, गोलकीपर है ये। ठीक है, रोहित शर्मा क्या हमने रिलेट किया है कि क्रिकेट के इतिहास में यानी कि इंटरनेशनल वनडे में सबसे ज्यादा सिक्स लगाने का रिकॉर्ड इन्होंने बनाया और इस मामले में क्रिस गेल को इन्होंने पीछे छोड़ दिया है। एम एस धोनी क्या रिलेट करेंगे भाई, इनके तो कुछ आप ब्रांड ही रिलेट कर सकते हैं, जैसे कि स्वराज ट्रैक्टर ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है इन्हें, जियो मार्ट ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है, ड्रीम इलेवन के ये ब्रांड एम्बेसडर हैं और इसके अलावा रेड बस के ब्रांड एम्बेसडर हैं। हालांकि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से ये संन्यास ले चुके हैं। आगे चलते हैं, इसरो का दूसरा स्पेस पोर्ट ये कहाँ स्थापित किया जाएगा? इसकी घोषणा तो हालांकि पहले ही कर दी गई थी, लेकिन इसरो के द्वारा इसका जो दूसरा स्पेस पोर्ट है ये तमिलनाडु में बनने जा रहा है। अब तमिलनाडु में कहाँ? तमिलनाडु के थुथुकुटी में ये स्थापित किया जाएगा। तो पहला कहाँ है? देखिए 1969 में इसरो के द्वारा श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश में जो आप पढ़ते हैं यह स्थापित किया गया था ये। और 1971 के बाद से आज तक यदि देखा जाए तो ज्यादातर रॉकेट यहीं से लॉन्च किए जाते हैं। तो आंध्र प्रदेश के तट पर बसे इस द्वीप को भारत का प्राइमरी स्पेस पोर्ट भी कहा जाता है और यहीं से चंद्रयान थ्री लॉन्च किया गया था, जो कि 23 अगस्त 2024 को सफलतापूर्वक लैंड कर गया था। 2024 लिख दिया मैंने गलती से। ये साउथ पोल पर, चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफलतापूर्वक लैंड कर गया था 23 अगस्त 2023 को, इसलिए इस दिन को नेशनल स्पेस डे, राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के रूप में घोषित किया गया है। ओडिशा का आप रिलेट कर सकते हैं व्हीलर द्वीप, जिसका नाम बदल करके एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप किया गया है। अग्नि प्राइम का सफल परीक्षण अभी जून के महीने में यहीं से किया गया था। और मानव अंतरिक्ष उड़ान केंद्र यदि आपसे पूछा जाए ये कहाँ है, तो ये आपका कर्नाटक में हो जाएगा। इसरो भारत की स्पेस एजेंसी है, Indian space research organisation, 1969 formation year है। बैंगलोर कर्नाटक में हेडक्वार्टर, एस सोमनाथन इसके अध्यक्ष हो जाएंगे। हाल ही में रेल लिंक पद्मा ब्रिज का उद्घाटन कहाँ किया गया है? इसका उद्घाटन रिसेंटली पड़ोसी बांग्लादेश में किया गया है। देखिए बेसिक हिस्ट्री मैंने इसकी कई बार बताई है भाई कि 1971 के बाद, मतलब 1971 में इंडिया वर्सेस पाकिस्तान को जो युद्ध हुआ था, इसी के बाद एक नए राष्ट्र का उदय हुआ जिसे आप बांग्लादेश के नाम से जानते हैं। इसकी कैपिटल ढाका, करेंसी टका, प्राइम मिनिस्टर शेख हसीना, प्रेसिडेंट अभी रिसेंटली बनाए गए शहाबुद्दीन चुप्पू। ये पद्मा शब्द आया कहाँ से? तो भारत से बहने वाली यहाँ जो नदी है इसका नाम है गंगा। ये जो गंगा नदी बांग्लादेश में जब प्रवेश करी तब इसे क्या कहा गया? पद्मा। मैं यहाँ पर बना के दिखा देती हूँ। और यहीं से आती हुई यहाँ ब्रह्मपुत्र नदी है, असम वाले क्षेत्र से आ रही है। ये बांग्लादेश मैंने बताया बना दिया है। तो गंगा नदी जब बांग्लादेश में प्रवेश करेगी तब इसे कहेंगे पद्मा, और यहाँ ऊपर से आती हुई ब्रह्मपुत्र नदी जब बांग्लादेश में प्रवेश करेगी तब कहलाएगी जमुना। तो गंगा और ब्रह्मपुत्र यानी कि पद्मा और जमुना दोनों नदियां जब मिलती है तब ये मेघना के रूप में बंगाल की खाड़ी यानी कि बे ऑफ बंगाल में गिर जाती है। तो यही जो गंगा नदी है जिसे बांग्लादेश में पद्मा कहा जा रहा है, इसी पद्मा पर रिसेंटली ब्रिज का उद्घाटन किया गया है। तो ये जो ब्रिज है ये बांग्लादेश की राजधानी है ना जो ढाका, इसे दक्षिण पश्चिमी जिले जिसोर से कनेक्ट करेगा। और ये जो रेल लिंक है पद्मा ब्रिज, इसकी कुल लागत उनतालीस हजार दो सौ छियालीस दशमलव में है, लगभग लगभग इसमें चालीस हजार करोड़ टका, टका जो कि यहाँ की करेंसी है, इतना का इसमें खर्च आया है। संप्रति अभ्यास यदि आप रिलेट करें जो कि भारत और बांग्लादेश के बीच में ही होने वाला अभ्यास है। भारत बांग्लादेश के संबंध हालांकि अच्छे हैं और 6 दिसंबर को दोनों देशों ने मैत्री दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा है जो कि की थी। मैत्री पाइपलाइन प्रोजेक्ट का उद्घाटन भी भारत और बांग्लादेश के बीच में ही किया गया है। भारत के सहयोग से मंगदेक्षु परियोजना जो चर्चे में थी, या भूटान से रिलेट कर सकते हैं। भारत ने हालांकि सहतूत परियोजना पर भी काम करना शुरू किया था, लेकिन उस समय अफगानिस्तान में तालिबानियों का शासन आ चुका था। भारत ने अच्छा खासा पैसा लगा रखा था यहाँ। और श्रीलंका में यदि आप रिलेट करें तो दुनिया की सबसे लंबी अंतरराष्ट्रीय, अंतरराष्ट्रीय मैंने कहा है, क्रूज सर्विस की शुरुआत है भारत श्रीलंका के बीच में हो रही है। लास्ट के दो प्रश्न मैंने रिवीजन के रखे हैं, वैसे कल संडे है तो वीकली रिवीजन कर ही लेंगे। जलवायु परिवर्तन से जुड़ा जो स्पिनोजा पुरस्कार है किसने जीता है? डॉक्टर जॉयिता गुप्ता ने ये जीता है। ये जो पुरस्कार है डच रिसर्च काउंसिल के द्वारा दिया जाता है, जिसे डच का नोबेल भी कहा जाता है। तो भारतीय मूल के प्रोफेसर हैं, इन्हें नीदरलैंड में आयोजित एक समारोह में इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। पूर्णिमा देवी वर्मन, ये क्वेश्चन तो आपको अब रट चुका होगा क्योंकि इतने बार मैंने आपको बताया कि champion of the earth award 2022 का पूर्णिमा देवी वर्मन ने जीता है। और पिछले ही साल का जो अंतरराष्ट्रीय बुकर पुरस्कार है ये जीता था गीतांजलि श्री ने। और बल्कि इस साल का जॉर्जिया गोस्पिदनोवा ने जीता टाइम शेल्टर के लिए, गीतांजलि श्री ने टॉम्ब ऑफ सैंड के लिए जीता था। वन्य जीव संरक्षण पुरस्कार यानी कि वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन पुरस्कार ये जम्मू कश्मीर की आलिया मीर को मिला है। लास्ट का प्रश्न है नोबेल पीस प्राइज से रिलेटेड, जो 2023 का नोबेल पीस प्राइज है ये नरगिस मोहम्मदी ने जीता है। तो ये ईरान के मानवाधिकार कार्यकर्ता है। जबकि साहित्य के क्षेत्र का जो नोबेल पुरस्कार है इसी साल का यानी कि 2023 का ये जीता है जॉन फॉसे ने। रैमन मैग्सेसे अवार्ड जिसे एशिया का नोबेल कहा जाता है व्यक्तिगत रूप से जीतने वाले व्यक्ति बने हैं दलाई लामा। और अरुंधति रॉय, इन्होंने बुकर पुरस्कार जीता था उन्नीस में इनकी जो रचना थी गॉड ऑफ स्मॉल थिंग्स, इसके लिए, और ये अवार्ड जीतने वाली ये पहली भारतीय महिला भी बनी थी। और नोबेल पुरस्कार देखिए छह कैटेगरी में दिया जाता है, छह घोषित हो चुके हैं, छह मैंने आपको पढ़ा भी रखा है। तो डायनामाइट के जो आविष्कारक माने जाते हैं अल्फ्रेड नोबेल, इनके सम्मान में ये 1901 से दिया जा रहा है। पहले भारतीय जिन्होंने यह अवार्ड जीता था ये 1913 में जीता था, ये थे रविंद्रनाथ टैगोर जी। साहित्य के क्षेत्र में इन्होंने ये अवार्ड जीता था, किसकी रचना के लिए? तो गीतांजलि के लिए। मैंने कल आपसे पूछा था बिहार के बाद जाति आधारित गणना कौन कराने जा रहा है? आंसर इसका राजस्थान है। आज का सवाल है, हाल ही में अटल बिहारी वाजपेयी दिव्यांग खेल प्रशिक्षण स्टेडियम का उद्घाटन किसने किया और कहाँ किया, ये भी बताएंगे। आंसर बताएंगे डिटेल में। कल हम वीकली रिवीजन करेंगे, उससे जुड़ना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much.